यस, lease की फर्स्ट क्लास है। जैसे मैं एमडब्ल्यूएफ में सोच रहा हूँ थोड़ा थोड़ा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कराऊं और टीसीएस में जो डेप्रिसिएशन चल रहा था वही करेंगे। फटाफट से बता दीजिए वॉइस क्लियर है क्या आपको? जल्दी जल्दी एक बार बता दीजिए कमेंट में कि हाँ सर वॉइस क्लियर है तो हम आगे स्टार्ट करते हैं। छोटी छोटी क्लासेस लेके आधे घंटे 45 मिनट, ताकि हम छोटे छोटे पोर्शन को खत्म कर पाएं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर एक तरीके से lease. क्लियर सर? चलिए सर, हमारा ये है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड दैट इज 19, 19, और इस टॉपिक का नाम क्या है सर? इस टॉपिक का नाम है lease. इस टॉपिक का नाम है lease. और सबसे पहले lease का मतलब समझेंगे कि lease होता क्या है। जनरली <clears throat> जो ऐसे एसेट्स होते हैं, सबसे पहले जैसे मान लो आपने एक बिजनेस स्टार्ट किया, आपने एक बिजनेस स्टार्ट किया और आपको अपने बिजनेस में एक मशीनरी चाहिए, ठीक है, और इस मशीनरी का कीमत मान लेते हैं 2 करोड़ है, 2 सीआर, और आप इस बिजनेस के हो ऑनर, आपके पास इतने फंड है नहीं, तो अब आपके पास ऑप्शन क्या बचता है? आपके पास पैसे तो है नहीं, तो आपको ये मशीन खरीदना है। आपके पास दो ऑप्शन बनता है। पहला ऑप्शन, आप लोन ले लो, और सपोज दैट कि बैंकर ने लोन नहीं दिया, लोन जब लेने जाओगे बैंकर ने कहा भाई हम लोन तो नहीं देंगे। दूसरा एक ऑप्शन बचता है कि बहुत सारी कंपनी ऐसे करती है, जैसे कि मान लेते हैं एक पी क्यू आर लिमिटेड कंपनी है, एक है हमारा एक्स वाई जेड लिमिटेड, ठीक है। अब सबसे पहले मशीनरी की जरूरत किसको है ये बताओ मुझे, एक्स वाई जेड लिमिटेड को। और पी क्यू आर लिमिटेड के पास बहुत सारा पैसा है, ठीक है, बहुत सारा पैसा है, इसके पैसे की कमी नहीं है। तो खूब सारी ऐसी कंपनी होती है जो कि क्या काम करती है, वो बोलती है कि भाई जिसको जो भी जरूरत हो ना मेरे पास आ जाओ, मैं दे दूंगा, कोई भी चीज चाहिए मेरे पास आ जाओ, एसेट्स। तो मान लिया जाए अगर ये इसके पास आएगा और इसको मशीनरी दो करोड़ का है, फिर ये क्या करेगा, ये कंपनी जो है ये एक मशीन खरीदेगा न्यू, ये न्यू मशीन खरीद लेगा और जो इसने न्यू मशीन खरीदा है, एक न्यू मशीन खरीद लिया मान लेते हैं, और जो इसने ये न्यू मशीन खरीदा है वो मशीन उठा के ये दे देगा किसको, इसको। बदले में ये क्या कहेगा कि भैया मैं इस मशीनरी का एनुअल मंथली रेंट लूंगा या एनुअल रेंट लूंगा, मैं क्या लूंगा इसका रेंट। अब ये कंपनी रेंट इसको दे सकता है, मान लेते हैं इस एसेट्स का अगर मान लेते हैं लाइफ है सपोज दैट दस साल, तो एक साल का रेंट कितना हुआ, बीस लाख रुपए। तो ये हर साल इसको बीस लाख रुपए का रेंट देगा। लेकिन अगर ये हर साल बीस लाख का ही रेंट लेगा तो ये तो पागल है पीक्यूआर लिमिटेड। तो अब ये क्या करेगा, रेंटल वैल्यू बीस लाख ना लेके थोड़ा सा रेंटल वैल्यू बढ़ा लेगा। जैसे मान लो ये कहेगा इक्कीस लाख का देना। क्वेश्चन समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? तो अब ये बोलेगा चल यार बीस का तो उसको पड़ा, वो भी तो कमाएगा इक्कीस लाख का। और इस एसेट्स का लाइफ कितना है हमारा, टेन ईयर, इसको दस साल तक देगा और साथ के साथ ये एसेट्स भी दस साल बाद इसे वापस करना पड़ेगा। तो फाइनली ये एसेट्स को जो इसने एसेट्स लिया है, इस एसेट्स को ये सोल्ड कर देगा लास्ट में एज अ स्क्रैप। तो इसका फायदा क्या हुआ, एक तो इसको जितने पैसे इसने लगाए उसको धीरे धीरे करके इसने वसूल लिए और उससे ज्यादा वसूले और साथ के साथ स्क्रैप भी। तो इस तरीके की बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो एसेट्स को खरीद के किसी को भी किराए पे दे देती है, उसको बोला जाता है lease कर देना। तो इसने अपना एसेट्स किस पे दे दिया, किराए पे। तो मैं बोलूंगा इसने अपने मशीनरी को lease पे दे दिया, और यहां बोलूंगा एक्स वाई जेड ने मशीनरी को किस पे खरीद लिया, lease पर ले लिया। तो बताओ इसके अंदर क्या हेल्प हो गया, इसका एक्स वाई जेड का भी काम बन गया और P Q R limited, P Q R limited के पास तो एक्सेस फंड था, वो तो इन्वेस्टमेंट का अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा था, तो उसको बैंक से ज्यादा ही इंटरेस्ट वगैरह मिल गया होगा टोटल मिला के, तभी वो ऐसा काम करेगा। तो जो ये होगा ना, जो कि दे रहा है एसेट्स, इसको बोलेंगे लेसर, इसको बोलेंगे लेसर और इसको बोलेंगे लेसी।
लेसी। तो एक लेसर है और एक लेसी है। तो सिंपल सी बात है, जो अपना रेंट पे सामान देगा, जैसे इसने क्या करा, अपना सामान रेंट पे दिया, तो ये कौन है? लेसर। और ये कौन है? लेसी, ठीक है ना। तो लेसर और लेसी, तो हमारा lease के टर्म्स में तो यहाँ दो व्यक्ति इन्वॉल्व रहने वाले हैं सर। कौन कौन है? एक जो एसेट्स को किराए पे चढ़ाएगा उसको क्या बोलेंगे अकाउंटिंग टर्म्स में? लेसर। और एक जो एसेट्स को किराए पे लेगा उसे क्या बोलेंगे? लेसी। तो हम दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से एक वैल्यू निकालेंगे कि भैया इसको एक्चुअल एसेट्स कितने का पड़ा और इसको एक्चुअल एसेट्स कितने का पड़ा, दोनों में किसका फायदा और किसका नुकसान, ये निकालना होगा हमें एक तरीके से। नुकसान तो नहीं, एक्चुअल क्या है। तो जो lease टर्म्स है ना, ये दो पार्ट में बांट दिया गया है। अगर हम lease की बात करें तो दो प्रकार के lease होते हैं हमारे सर। सर दो तरीके का कौन कौन सा lease होगा सर? एक होगा हमारा ऑपरेटिंग lease, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है, what is the difference between the operating lease and financing lease. Difference हम बाद में देखेंगे, पहले हम ऑपरेटिंग और फाइनेंसिंग lease को समझ लेते हैं। तो बोला जाता है एक दो lease कौन सा, एक है ऑपरेटिंग और एक कौन सा है हमारा फाइनेंसिंग lease. तो दो lease हो गए हमारे, ऑपरेटिंग lease और फाइनेंसिंग lease. सर दोनों में फर्क क्या है, थोड़े थोड़े से व्यू दे देते हैं। इसके अंदर भी lease को किराए पे लिया जाएगा, यानी किराए पे ये एसेट्स को लेगा, और इसमें भी सर ये एसेट्स को ही क्या लेगा, किराए पे। तो दोनों में फर्क क्या है? फर्क ये है, पहला पॉइंट, जो एसेट्स का लाइफ है ना, अगर यूज की बात करें तो ये यूज जो एसेट्स को करेगा ना, लेस देन मान के चलो 50% यूज करेगा। यानी जैसे एसेट्स का लाइफ 20 साल है, तो ये बोलेगा भाई मेरे को 3 साल के लिए चाहिए किराए पे, देगा तो बता। तो वो जो कंपनी है वो 3 साल के लिए दे देगा, बाकी फिर बाकी के किसी और को दे देगा, वो उसका काम ही किराए पे देना है। जैसे आपने सुना होगा एसी भी किराए पे मिल जाता है, कार भी किराए पे मिल जाता है, बड़े-बड़े ट्रक भी लेने तो किराए पे मिल जाता है। तो किराए पे नहीं होता, lease पे होता है। बहुत सारी कंपनी यही काम करती है, lease पे लेके काम कर देती है, मतलब उनका। तो अगर 50% से उसके लाइफ को कम आप इस्तेमाल करोगे तो इस lease को हम क्या नाम देंगे, ऑपरेटिंग। अगर आप मोर देन 50% या मैं मान लूं कि करीब 70-80% major part, substantial part, substantial word का मतलब होता है मेजर पार्ट, अगर मेजर पार्ट किसी ने यूज किया तो मैं बोलूंगा भैया जो तुम्हारी lease है वो कौन सी lease है? फाइनेंस। और जो कम 50% से लेस देन पार्ट यूज किया तो तुम्हारी कौन सी lease है? ऑपरेटिंग। दूसरा कैसे पहचानोगे सर? ये अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में, यानी अपना ये इसको रेंट एज एन एक्सपेंस मानना पड़ेगा इसे, क्योंकि ये तो कुछ समय के लिए ले रहा है, ये रेंटल एज एन एक्सपेंस मानना पड़ेगा, ये डेप्रीशिएशन नहीं चार्ज कर सकता, ठीक है ना। लेकिन ये जो है उस एसेट्स को ही कहां दिखाएगा सर, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा पार्ट यूज कर लिया तो उस एसेट्स को कहां दिखा देगा, ये बैलेंस शीट में दिखा देगा, और उसके ऊपर ये डेप्रीशिएशन भी चार्ज करेगा। अगर मैंने बोला कि भाई मैंने क्या करा, एक एसेट्स यानी एक लैपटॉप lease पे लिया और lease पे लेने के बाद और उस एसेट्स को मैंने अपने बैलेंस शीट में भी दिखा रखा है, तो बताओ ये कौन सा lease होगा? Financing lease. अगर मैंने बोला वो एसेट्स लिया और उस एसेट्स को मैं बैलेंस शीट में नहीं दिखा सकता तो कौन सा lease होगा वो? Operating lease. फाइनेंसिंग lease के अंदर आप अपने हिसाब से एसेट्स को कस्टमाइज करके बनवा सकते हो। अब कस्टमाइज का मतलब क्या हो गया? आपने बोला भैया मेरे को एक मशीनरी तो चाहिए, साथ के साथ इसके अंदर ये पार्ट भी इंक्लूड करवाना है, यानी अपनी इच्छा अनुसार उसको क्या करवा सकते हो, बनवा सकते हो कि भैया मुझे जो मशीनरी चाहिए वो मशीनरी जो मार्केट में अवेलेबल है वो तो बड़ी छोटी मशीनरी है, मुझे इसके अंदर डबल मोटर वाली बनवा के दे दो। तो मैं एज अ कंपनी में बात करूंगा और बोलूंगा भैया डबल मोटर वाली एक मशीन बना, हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट है। तो अगर किसी एसेट्स में मैं मॉडिफिकेशन करवा रहा हूं अपने हिसाब से तो कौन सी lease है वो? और अगर मैं मॉडिफिकेशन नहीं करने दे रहा, मैंने बोला भैया जो एसेट्स है यही लेना पड़ेगा, मॉडिफिकेशन वगैरह कुछ नहीं होगा, तो कौन सा lease होगा? ऑपरेटिंग lease. अब जब एसेट्स को पूरा यूज कर लेंगे, मान लेते हैं मेरे पहले वाले एग्जांपल के अंदर मैंने बोला था ना 20 साल की लाइफ है, तो जब हम एसेट्स को यूज कर लेंगे तो लेसर जो कि lease पे दे रहा है, लेसी जो lease पे ले रहा है, लेसर वो एसेट्स लेसी को ही क्या कहेगा, लेसर वो एसेट्स लेसी को बोलेगा भाई तू तू ही खरीद ले इसको, तेरे को सस्ते में दे दूंगा मैं मैं इस मशीनरी को स्क्रैप में बेचूंगा, मान लो मेरे को 5 लाख रुपए मिल रहा है, 1 लाख रुपए मिल रहा है लास्ट में, 2 करोड़ की मशीनरी का कितना मिल रहा है मेरे को, तेरे को 20,000 में दे रहे हैं, रख ले तू। यानी जो एसेट्स जिस पर्सन को दे रखा है, अगर उसने मेजर ऑफ पार्ट यूज कर लिया तो जो लेसर है जिसने किराए पे दिया है वो क्या चाहता है कि उस एसेट्स को उसी को दे दिया जाए। किसको दे दिया जाए? लेसी को दे दिया जाए। तो जो हमारा ये वाला lease होगा कौन सा सर? हमारा lease जो होगा ये ऑपरेट फाइनेंस lease, इसमें हमारा एसेट्स वापस खरीदने का हमें अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। यानी और इसके अंदर ऑपरेटिंग lease में ऐसा कोई भी चक्कर नहीं है कि आप उस एसेट्स को खरीदोगे। यानी जिस दिन मैं lease पे दूंगा उसी दिन एक वैल्यू तय हो जाएगी हमारे बीच में कि भैया ये एसेट्स तेरे को मैं बीस हजार रुपए में दे दूंगा, ले लियो तू। तो इसे बोलते हैं गारंटीड वैल्यू। गारंटीड वैल्यू यानी इसने बोला ठीक है भाई मैं बीस दे दूंगा। अब उस दिन बीस साल के बाद ले या ना ले इसकी मर्जी है, लेकिन अभी फिलहाल उसने फिक्स कर दिया गारंटीड वैल्यू। ठीक है sir. Question eighty plus ninety, do I have solve book और have done anything else, books plus ten year. यहां तक समझ में आया? तो हमारे ऑपरेटिंग lease, हम अभी अच्छे से इसके डिफरेंस देखेंगे। सबसे पहले अभी हमने क्या देखा, फटाफट से देखो सर। हमने देखा कि lease क्या होता है। lease के अंदर होता है कि एक हम एसेट्स को किराए पे ले लेते हैं और जो किराए पे दे रहा होता है वो कौन होता है, लेसर होता है। और जो किराए पे ले रहा होता है वो कौन होता है, लेसी होता है। और जो लेसर होता है वो कोई एक पर्टिकुलर रेंट डिमांड करता है जो कि लेसी को हर साल या जो भी टर्म्स एंड कंडीशन डिसाइड हुआ हो उस किराए को देना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर है। अब पूछा जाता है कैसे पहचानो कि ये फाइनेंस lease है। इसके कुछ ट्रेंड है, एग्जाम में थ्योरी भी पूछ लिए जाते हैं कि आपके क्या लक्षण दिखे कि आप बोलो कि इसके कि ये कौन सा lease है, फाइनेंसिंग lease. जैसे मैंने बोला भैया एसेट्स को गेट बैक कर सकता है, वो ले सकता है, एसेट्स में मॉडिफिकेशन कर सकता है। तो आपके ये दस नंबर में सवाल आएगा कि क्या क्या इसके ट्रेंड है, तो आप ऐसे तो लिख नहीं पाओगे, तो आपको पूरा ट्रेंड या इंडिकेटर कह लो वो बताना पड़ेगा। तो कुछ इसके इंडिकेटर है जो फिक्स लिखे हुए, यही आपको लिख के आने हैं। हर किताब में मैक्सिमम में आपको यही इंडिकेटर मिलने वाला है आपको। तो इंडिकेट ऑफ फाइनेंस lease मतलब sir, indicate of finance lease मतलब हम कैसे समझें कि ये फाइनेंस lease है, यानी क्या लक्षण है कि फाइनेंस lease, क्या सिम्टम्स दिखे रेंटल वैल्यू में। ऐसे तो रेंट पे मैंने बहुत चीजें ले ली, तो ऐसा क्या हो कि बोले भैया ये वाला फाइनेंस lease है। ठीक है ना। तो पहला पॉइंट बोलता है क्या क्या सिचुएशन है। कहता है आपका situation which would be normally lead to lease being classify the finance lease, ये सिचुएशन है। The lease transfer ownership of assets lessee, यानी जो हमारा कहता है हम एसेट्स का ऑनरशिप लेसी को ट्रांसफर कर देंगे, कब, at the end of lessee terms. जैसे कि मैंने बोला भैया बीस साल बाद मैं ये एसेट्स तेरे को ही बेच दूंगा। पहला लक्षण तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट क्या कहता है, the lessee has option to purchase, और लेसी के पास सबसे पहले ऑप्शन आएगा purchase assets at price which expected to sufficiently lower than fair market value. मतलब जब हम बोलेंगे भाई ये एसेट्स तू ही रख ले, तो मार्केट वैल्यू पे नहीं देंगे। जैसे कि मैंने बोला था एक लाख।
तो एक में नहीं देंगे उसको, कितने में दे रहे हैं? तो फेयर वैल्यू का मतलब होता है सर जितना रेट मार्केट में उससे हम लोअर पे देंगे। At the date option become exercisable that the inception of the lease is the reasonably certain that option will be exercised. और हम ऐसा नहीं बोलेंगे भाई अब खत्म हो गया तो आज ले ले, उसको समय भी दे देंगे, चल तीन चार महीने सोच ले, तू लेना है तो बता दियो, नहीं तो मैं किसी और को बेच दूं। अब लेसी या तो खुद ले लेगा या लेसी के बिहाफ पे लेसी बोलेगा भाई मैं नहीं लूंगा, मेरा एक भाई है उसे दे दे तू, मैं मेरा ही है तो डायरेक्ट उसी को दे दे, ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है। तो पहला पॉइंट क्या है, ऑनरशिप मिल जाएगा। दूसरा पॉइंट, आपको जो मिलेगा वो एसेट्स वो मार्केट वैल्यू से कम पे मिलेगा। जैसे एग्जांपल में देखो, Mister A has taken a car on lease five year X from X Y Z, तो एक्स वाई जेड से उसने एक कार लिया पांच साल के लिए। Lease term has a option purchase this car twenty thousand, उसको बीस हजार में, where the assume the car market value at the end of the five year कितने का बचता है उसका दो लाख, लेकिन हमने उसको कितने में ऑप्शन दे दिया बीस हजार। Considering that the option buy at the bargaining price it's the reasonably certain that the Mister A would exercise option. अब मिस्टर ए को ऐसे नहीं बोला कि भाई मैंने तेरे को बीस का बोला था तूने क्यों नहीं ले, तेरे ऊपर ऑप्शन है कि तू लेना चाहता है ले, नहीं लेना चाहता तो मत ले। यहां तक समझ में आ रही है बात आपको? ठीक है, आगे देखते हैं सर क्या कहते हैं। दो पॉइंट हो गए। पहला पॉइंट क्या था कि हम ऑनरशिप बाद में दे देंगे। दूसरा पॉइंट, जब वो ऑनरशिप देंगे तो हम तुमसे पैसे जरूर लेंगे, जिसको हम क्या नाम देते थे, गारंटी रेजिडुअल वैल्यू यानी गारंटीड वैल्यू, और वो जो होगा वो मार्केट प्राइस से कम पर होगा, ठीक है ना। कहता है the lease term for the major part of economic life assets even title is not transfer. हमारे एसेट्स का ज्यादा से ज्यादा लाइफ आप ही इस्तेमाल करोगे लेसी। जैसे मेरे एसेट्स का लाइफ 20 साल है, 20 में से आपने 18 साल के लिए किराए पे ले लिया, तो अगर आपने ऐसा करा है यानी 50% अबव वाली जो बात बोली थी कि ज्यादा से ज्यादा उसके लाइफ का पार्ट आपने इस्तेमाल कर लिया, तो मैं बोलूंगा ये कौन सा lease है, फाइनेंस lease. तो क्या कहता है, the lease term is the major part of economic life, the assets even title is not transfer. मैंने आपको ये बेचा नहीं है लेकिन फिर भी आपने इसका मेजर पार्ट यूज कर लिया। एग्जाम्पल देखो, X Y Z taken a property on lease, कितने साल पे, बत्तीस साल का। किससे लिया sir, A B C miss A A B C से। एक्सपेक्टेड इकोनॉमिक लाइफ चालीस साल, इसकी लाइफ कितनी थी चालीस, और आपने इसको किराए पे कितने साल के लिए ले, ले लिया, बत्तीस साल। Since X Y Z going to use assets over the major part, अब यहां पे ज्यादा पार्ट यूज कर रहा है जो कि कितना है अस्सी परसेंट एक तरीके से मान लो 40 का 32 तो 80% यूज ही कर लिया उसने life. It will be meet condition to become treated as a finance lease. अगर ऐसा कोई सिम्टम्स दिखता है तो फाइनेंस lease. मान लो 40 साल में उसने 2 साल इस्तेमाल किया तो क्या ये फाइनेंस lease होगा? नहीं होगा ये फाइनेंस lease. समझ में आई बात? पहला पॉइंट क्या था? एसेट्स आपको वापस मिल जाएगा लास्ट में, सस्ते में मिलेगा। तीसरा पॉइंट क्या है? उसका मेजर पार्ट आप इस्तेमाल करोगे। चौथा पॉइंट क्या कहता है, कैसे पता चलेगा? At the inception of the lease, lease का value, present value minimum lease payment amount to be at least substantially all fair value lease assets. अब इसका कहने का मतलब होता है, अब देखो यहां पे एक वर्ड आया है, इस पॉइंट को हम प्रैक्टिकल जब क्वेश्चन करेंगे तो समझेंगे। यहां पे एक वर्ड आ गया प्रेजेंट वैल्यू। तो सर प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है, जब हम प्रैक्टिकल करेंगे ना इसका तब समझेंगे ये प्रेजेंट वैल्यू है क्या, ठीक है ना। क्वेश्चन करेंगे और उसको हम डिटेल में भी समझेंगे। कहता है मिनिमम lease पेमेंट, एक वर्ड ये भी समझना है सर ये क्या है, what is this minimum lease payment क्या होता है। तो एक तो हमें प्रेजेंट वैल्यू समझना है और एक मिनिमम lease पेमेंट समझना है। कहता है कि एटलीस्ट सब्सटेंशियल मतलब होता है मेजर पार्ट, तो lease एसेट्स एंड बस यहां तक है। तो इस वाले पॉइंट को मैं पढ़ूंगा जिसके अंदर दो पॉइंट पहले समझना बहुत जरूरी है, प्रेजेंट वैल्यू और minimum lease payment. Present value क्या होता है, मैं ऐसे ही छोटा सा एग्जांपल देता हूं, बाकी प्रैक्टिकल करूंगा फिर समझ में आएगा। जैसे मान लो अगर आज मेरे पास सौ रुपए है, तो क्या इस सौ रुपए कल मुझे बोले कोई कि मैं आपको एक साल बाद सौ रुपए लौटा दूंगा, तो क्या उस सौ रुपए की वैल्यू सौ रुपए रहेगी या घट जाएगी? घट जाएगी। तो अगर मुझे आज किराया मैं दे रहा हूं सौ रुपए तो ठीक है सौ रुपए, एक साल बाद सौ रुपए दे रहा हूं तो सौ नहीं मिल रहा, मान लेते हैं आपको नब्बे के बराबर का उसका बेनिफिट मिल रहा है, दो साल बाद देंगे तो अस्सी का बेनिफिट मिल रहा है। तो जो रेंटल मिलेगा मुझे, आप ऐसे तो देख रहे हो कि दो लाख रुपए आपको मिल जाएंगे दस साल तक दो करोड़, तो भैया दो करोड़ नहीं होगा वो, उसका प्रेजेंट वैल्यू कुछ और निकलेगा। तो प्रेजेंट वैल्यू निकालने का तरीका होता है, इसके कुछ हमें कैलकुलेशन करना होता है, वो सीखेंगे। मिनिमम lease पेमेंट क्या होता है कि कम से कम तो हमें इतना पैसा उससे रिकवर हो जाएगा। जैसे एक रेंट और एक उसने लास्ट में बोला था कि भैया मैं इतने का खरीद लूंगा। जैसे दो दो लाख रुपए रेंट था, अगर इक्कीस मैं बोलूं, जैसे मान लो एक व्यक्ति बोलता है कि भैया मैं ऐसा करूंगा तो मैं दो लाख रुपए का रेंट दे दूंगा दस साल तक, तो कितने हो गए सर? बीस लाख। एक तो रेंटल हो गई, इसमें ऐड कर दो। उसने बोला ठीक है ये एसेट्स मैं आपको बेच दूंगा पचास हजार में, तो कितने का बिक गया टोटल? बीस लाख पचास। तो minimum rent, minimum lease payment कितना हो गया? जितना पैसा जिसने किराए पे दिया है उसको पैसा मिल जाए टोटल, उसे क्या बोलेंगे? मिनिमम lease पेमेंट बोलेंगे। अभी प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देखेंगे हम, अगली क्लास के अंदर देखेंगे, अभी स्लाइड नहीं लगाया मैंने, पहले हम थ्योरेटिकल देख लेते हैं। तो पहला पॉइंट क्या था सर lease के अंदर, किसको बोलेंगे lease? आपका एसेट्स का ऑनरशिप आपको दे दिया जाएगा। पहला पॉइंट है the transfer of ownership lessee को दे दिया जाएगा। दूसरा, जो आपको ऑनरशिप मिलेगा सस्ते रेट में मिल जाएगा, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट क्या देखा, आप उसका मेजर पार्ट इस्तेमाल कर लोगे। चौथे पॉइंट को मैंने बोला अभी रुक जाओ, प्रेजेंट वैल्यू और मिनिमम lease पेमेंट से समझ में आ जाएगा। पांचवा पॉइंट क्या कहता है सर? सर पांचवा पॉइंट कहता है the leased assets of specialised nature, एक स्पेशलाइज्ड नेचर होता है such that only lessee can use without major modification being made, can use it without major modification being use made। यानी कहने का मतलब है लेसी इसके अंदर कुछ थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन तो करा सकता है, काफी मेजर नहीं करेगा मॉडिफिकेशन। मैंने दिया एसेट्स, ठीक है, मैंने दे दिया, सपोज करो एक मैंने कार दे दिया, ट्रक दे दिया, तो वो ट्रक के जैसे कई बार मकान मालिक क्या बोलता है, भैया जैसा मकान दिया है वैसा ही मेरे को चाहिए वापसी। अब बताओ मकान मालिक ने आपको दिया और आपने बीच में दो तीन दीवार वार लगवा लिया, तो वो तो बोलेगा भाई कि ये क्या कर दिया यार तुमने मेरे मकान का। जबकि आप बड़ी बड़ी कंपनी को देखोगे जो उसको किराए पे मिलता है तो पूरे कैबिन वेबिन तो बनाते ही हैं। मान लो स्टेट बैंक में जाओगे तो सारे स्टेट बैंक क्या है, किराए पे हैं, तो वो तो अपना ऑफिस कैबिन वगैरह क्या करते हैं, खुद बनाते हैं ना। तो ऐसे ही वो ज्यादा मेजर पार्ट नहीं कर सकते, ऐसा नहीं कर सकते बिल्कुल फिक्स करा ले। तो आपको जो एसेट्स देगा, आपको जितनी जरूरत है परमिशन लेके उतना उस एसेट्स में आप क्या कर लीजिए मॉडिफिकेशन अपनी जरूरत के हिसाब से, और मेजर मत करिएगा कि पता चले पूरा एसेट्स ही बदल दिया आपने उसको। तो इस लाइन का कहने का मतलब है क्या, the leased assets is specialised nature, मतलब मुझे जरूरत के हिसाब से मिला है, such that only the lessee, तो लेसी कैन यूज, जिसको कौन यूज करेगा, सिर्फ और सिर्फ लेसी ही यूज करेगा, क्योंकि मैंने अपने डिमांड पे मांगा है। It is the without major modification being made, और उसको बिना मेजर मॉडिफिकेशन किए हुए उसको इस्तेमाल भी करना उसको दिया जाएगा, यानी उसके अंदर ज्यादा मॉडिफिकेशन नहीं कर सकता, लेकिन हाँ मॉडिफिकेशन कर सकता है। लेकिन ऑपरेटिंग lease में ये नहीं है। जैसे कि for example P Q R hospital order ten ambulance, उसने क्या करा भैया दस एम्बुलेंस चाहिए। अब दस एम्बुलेंस के अंदर specially design as per the requirement of P Q R. अब एम्बुलेंस के अंदर तो भैया अलग है, उसने बोला भैया एक ऑक्सीजन का भी सिलेंडर होना चाहिए, स्ट्रेचर भी होना चाहिए, ये सारी मॉडिफिकेशन होनी चाहिए। आगे कहता है these ambulance are taken on lease and it cannot be used by anyone else without major modification. भैया अब हॉस्पिटल ने लिया है, उसने ऐसे ऐसे काम कर लिया तो कोई दूसरा इसको यूज नहीं कर सकता। मेजरली कौन करेगा, यही यूज करेगा। This would be meet condition of the finance lease, इसने फाइनेंस lease कर दिया, यानी आपके एसेट्स को दूसरा कोई इस्तेमाल नहीं करेगा, उसमें करने के लिए मेजर मॉडिफिकेशन की जरूरत पड़ेगी दूसरे किसी को, और आप भी इतना मॉडिफिकेशन नहीं करवा सकते। ठीक है, तो ये कौन सा lease हो गया, ई पार्ट। आगे देखते हैं सर, कुछ एडिशनल भी इंडिकेटर है, situation which individually combination could be led lease being a finance lease. कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट बनते हैं जिससे पता चलेगा, जैसे if the lessee can cancel the lease, अगर मान लो मैंने बोला भैया मेरे को एक ना मशीनरी चाहिए, मेरे को एंबुलेंस चाहिए मान लो, और उसने बोला ठीक है भाई खरीद लिया और खरीद के उसको दे दिया। अब खरीद के आने के बाद मैं बोलूं यार अब नहीं चाहिए एंबुलेंस, उस टाइम पे चाहिए था, तो ऐसे तो भाई सामने वाले ने तो मेरे लिए वो एंबुलेंस खरीदा था और मैं मना कर रहा हूं तो उसका तो नुकसान हो जाएगा, तो उसके नुकसान की भरपाई मुझे करना पड़ेगा। तो क्या कहता है लाइन देखो, if the lease can cancel, uh, can cancel the lessee and the lessor losses, जो लेसर का लॉसेस है associated with the cancellation borne by, यानी उसका जो सामने वाले का नुकसान हो गया बेचारे का पच-, पचास हजार, एक लाख, दो लाख का, वो मुझे देना पड़ेगा। अगर ऐसा हो रहा है तो समझ लेना ये कौन सा lease है, फाइनेंस lease है। If any gain और loss from fluctuation of residual value accrue to the lessee, अब जब हम उसे बेचेंगे एसेट्स को, तो जब एसेट्स फाइनली बेचेंगे तो बेचने में हमारा नुकसान भी हो सकता है और फायदा, क्योंकि फेयर मार्केट वैल्यू एक लाख है, मैं उसे दे रहा हूं बीस हजार में, तो उससे कोई नुकसान फायदा हो सकता है। For example lessor agree allow rent rebate आपका equivalent amount of disposal value lessee at the assets of the end. कहने का मतलब है कोई भी फायदा या कोई भी नुकसान होता है from the fluctuation of residual value, मतलब लास्ट वाली वैल्यू को चेंज होने में, एक्रू टू द लेसी, और ये इसके लिए कौन बेनिफिट इसका लेगा, लेसी को होगा, ठीक है ना, क्योंकि एसेट्स किसने खरीद लिया, लेसी ने, तो उसको करेगा ये। फॉर एग्जाम्पल लेसर ने एग्री किया था कि भैया रेंट में हम तुम्हें रिबेट देंगे, तो किसका फायदा हो रहा है रेंट में रिबेट देने के बाद, लेसी का। Equivalent most of disposal value of assets. यहाँ पे होता क्या है, इसको भी हम प्रैक्टिकल में करेंगे तो देखेंगे। कई बार होता है कि दोनों lease टर्म्स को, अब देखो ये सर बना क्यों, ये तो सिंपल सी बात है, रेंटल वैल्यू लेके खत्म करते हैं। लोग वहां क्या करते थे, मैंने उसको दे दिया एसेट्स, अब सामने वाला पार्टी डेप्रिसिएशन दिखा रहा है, उसका प्रॉफिट कम हो रहा है, रेंट वैल्यू दिखा रहा है, उसका प्रॉफिट कम हो रहा है। अब जब उसका प्रॉफिट कम हुआ तो वो इनकम टैक्स तो बचा ही रहा है तीस परसेंट सीधा। और मैं क्या कर रहा हूं, मैंने lease पे दे रखा है, तो एक ब्लैक मनी जो है एक तरीके से व्हाइट होके मुझे फेयर तरीके से मिले जा रहा है, समझ रहे हो। तो सामने वाले पार्टी ने क्या करा, सस्ते में एसेट्स भी बेच दिया, तो इसका भी लॉस हो गया, ये भी दिखाना है। तो इसमें कहा गया जो भी लॉस प्रॉफिट होगा वो एक साल में नहीं दिखाने देंगे, उसको एक प्रपोर्शनेटली बेसिस पे दिखाते हैं, जो हम आगे देखेंगे। C part, if the lease can continue the lessee for secondary period rent which is substantially lower than market rent. अब मान लेते हैं एसेट्स का वैल्यू 20 साल था या 10 साल था, अब लगता है कि यार एसेट्स तो अब भी 5 साल चल जाएगा। उसने बोला भाई साहब ये तो एसेट्स तो अभी चलेगा। उसने बोला ठीक है भाई फिर से ले ले तू रेंट पे। मैंने एक उसे एसेट्स दिया रेंट पे, ठीक है, और ये एसेट्स मैंने 10 साल के लिए दिया, किसको दिया सर, एक्स वाई जेड को या पी, पी क्यू आर को दे दिया। अब एक्स वाई जेड ने ये दिया था, तो अब मुझे 10 साल बाद तो ये एसेट्स को वापस करना होगा ना एक्स वाई जेड को। लेकिन मैंने बोला भाई साहब ये ना एसेट्स तो बढ़िया कंडीशन में, अभी 2-3 साल तो मैं यूज कर लूंगा। एक्स वाई जेड बोलता है कर ले भाई यूज। अब एक्स वाई जेड जो है ना, इससे रेंट जितना पहले ले रहा था उतना नहीं लेगा, कम लेगा। तो वही कहता है if the lessee can continue the lease for secondary period. अब सेकेंडरी पीरियड में हो गया ना 10 साल खत्म होने के बाद, at the rent which is substantially lower, substantially मतलब majorly lower than the market rent से उसे कम पे। पहली बार में तो भैया मार्केट रेंट ही लगेगा, दूसरी बार में आपको लोअर। तो अगर ऐसे कोई सिचुएशन दिखता है तो उसे क्या बोलेंगे हम, फाइनेंस lease. तो फिर से देखिए फाइनेंस lease में क्या पॉइंट देख लिया, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बार बार बता रहा हूं। एसेट्स आपको लास्ट में ऑनरशिप ट्रांसफर कर दिया जाएगा, और जो ऑनरशिप दिया जाएगा वो किस पे दिया जाएगा, सस्ते पे, lower than fair market value. इसके बाद एसेट्स का मेजर पार्ट आपने ही इस्तेमाल करना है, तभी माना जाएगा कौन सा lease है, ये फाइनेंस lease है। ये वाला पॉइंट मैं बाद में करवाऊंगा। इसके बाद ई पार्ट, मेजर पार्ट आपके अकॉर्डिंगली मॉडिफिकेशन होके आ जाता है, आप नहीं कर सकते, आपको ही ये एसेट्स यूज करना पड़ेगा, दूसरे के लिए बना ही नहीं है। इसके बाद आगे आ जाते हैं सर, आगे कहता है कि जो लेसी अगर कैंसिल करता है इसको, तो जो भी नुकसान है उसकी भरपाई कौन करेगा, उसकी भरपाई लेसी को करना पड़ेगा। ये वाला पॉइंट अभी मैंने मना कर दिया। सी पॉइंट है कि आप सेकेंडरी पीरियड के लिए जब लोगे तो आपके लिए क्या माना जाएगा, ये सस्ता। तो क्या क्या इंडिकेटर है, पॉइंट नंबर वन ऑनरशिप मिल जाएगा, पॉइंट नंबर टू सस्ते में मिलेगा, पॉइंट नंबर थ्री मेजर पार्ट आप उसका इस्तेमाल कर लोगे, पॉइंट नंबर चार मॉडिफिकेशन करवा लोगे। पॉइंट नंबर चार क्या है आपका, मॉडिफिकेशन। डी वाला ये वाला पार्ट छोड़ दिया मैं, इस पे आ गया क्योंकि ये बाद में बताएंगे, ठीक है। मॉडिफिकेशन, इसके बाद पॉइंट नंबर अगर पांच बोले कैंसिल करोगे तो भरपाई आपको करना पड़ेगा। पॉइंट नंबर छह अगर बताएं तो आप सेकेंडरी टाइम पे जब लोगे तो लोअर लोगे, ये वाला पॉइंट बाद में करेंगे। तो टोटल छह पॉइंट जो है हमें समझ में आ गया। फिर से पॉइंट नंबर वन कौन सा है, आपको ऑनरशिप दे दिया जाएगा। पॉइंट नंबर टू सस्ते रेट पे दिया जाएगा फेयर मार्केट वैल्यू से। पॉइंट नंबर थ्री मेजर पार्ट इस्तेमाल करोगे। पॉइंट नंबर फोर मॉडिफिकेशन करवा सकते हो आप एसेट्स के ऊपर। पॉइंट नंबर पांच कैंसिल करा तो भाई लेसी तुम जिम्मेदार होगे। पॉइंट नंबर सिक्स आप सेकेंडरी पीरियड के लिए जब लोगे उसको तो आपको मार्केट रेट से सस्ते पे मिलेगा ये lease. क्लियर है ये सारा पॉइंट? ठीक है, तो आपके बुक में भी मेंशन होगा, मैंने देखा नहीं है बुक में क्या है क्योंकि मैं नोट्स लगा नहीं पाया अभी तक। सेम पॉइंट डाल दिया ना, तो हाँ मैंने कहा कि ज्यादा से ज्यादा आ, मतलब कि सब बुक में आपको यही मिलने वाला है और ये एग्जाम में पूछा जाता है आपका। फाइनल डेट शीट आप सभी की आ चुकी है, आप लोगों ने देख लिया होगा। मेरे ख्याल एफए का पेपर कब गया है आपका ऑनर्स का, देखा आपने? जनवरी में है ना शायद, जनवरी में। और प्रोग्राम का आपका तो मेरे ख्याल जो पेपर है वो वीकली है, हर हफ्ते में एक पेपर, संडे संडे है शायद। और आपका प्रोग्राम वालों का पेपर रेगुलर कॉलेज वालों के साथ होगा, तो इनका पेपर जल्दी खत्म हो जाएगा। इनका मेरे ख्याल एफए का कब है, मैंने अभी देखा तो था लेकिन एक्चुअल याद नहीं है। सर ये भी नहीं कृष्ण, ये डेप्रीशिएशन का पार्ट नहीं है, ये अलग चैप्टर जो मैं एमडब्ल्यूएफ में चलाऊंगा छह से सात ना, वो छोटे छोटे अलग अलग चैप्टर चलाऊंगा और टीटीएस में डेप्रीशिएशन चलने देंगे हम अभी, ठीक है ना। मेरा कंसर्न ये है कि ज्यादा से ज्यादा हम नवंबर पहले ही हम कंप्लीट करें मेजर पार्ट। तो आज सिर्फ हमने थ्योरी देखा, अगली क्लास में lease का क्या देखेंगे प्रैक्टिकल। तो आपने क्या करना है, lease वाले इस थ्योरी को पढ़ के और लिख के भी देख लेना आप, आपके किताब में as it is same word given होगा ये, ठीक है, क्लियर है?